Hello everyone, welcome to Selenium tutorial. हमने देखा कि कैसे हमने डेटा Driven frameowork Approach के साथ हमने एक frameowork बनाया। हमने ये भी देखा कि कैसे हमने डेटा पिक किया। अब हम देखेंगे कि कैसे हम Keyword Driven Approach को यूज कर सकते हैं। तो हम एक नया पैकेज बनाएंगे, तो इसका नाम ये रख दिया हमने की Driven. इसमें एक क्लास होगी जिसको हम let's say test class कहते हैं, Testing कह देते हैं। इसके साथ साथ हम इसमें एक इंटरफेस बनाएंगे। इसमें क्या हो गया, एलिमेंट्स हो गए मान लो इंटरफेस का नाम। उसके बाद हम एक और क्लास बनाते हैं, let's say जो एक हमारी UI ऑपरेशंस क्लास हो गई। तो ये सब आप डेटा Driven में भी यूज कर सकते हैं, पर मोस्टली ये Keyword Driven में ऐसा ही होता है। और आप इसमें आप करेंगे क्या कि, और ये हमारा जो एक एक्सएलएस हेल्पर थी हम यहीं से उठा लेते हैं, ये यूटिलिटी हमने यहाँ से उठा ली डेटा Driven से। तो आप चाहे तो UI ऑपरेशंस के लिए यहाँ पर भी क्लास बना सकते थे, बाकी ऑलमोस्ट सेम है। अब क्या होगा कि मैंने मान लो कि एक टेस्ट केस परफॉर्म करना है, जो हम मान लो यहीं से उठा लेते हैं, जो हमारा डेटा Driven frameowork था। अब इस क्लास में मैंने ये ऑपरेशन परफॉर्म करना है, यहाँ मैंने डाल दिया एक प्रॉपर्टी डाल दिया कि क्या क्या करना है, लेकिन यहाँ पर छोटा सा चेंज मैंने किया है ये कि अगर मेरा कोई Keyword के ऊपर मैं काम कर रहा हूँ तो इसको अभी डिलीट कर देते हैं। मैं आपको बताता हूँ ये कैसे होगा। Let's say मेरी ये एक्सएलएस है, तो जब मैं एक्सएलएस ये मैंने दे रखी थी पहले डेटा Driven के केस में, मैं उसको कह रहा था कि कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो डेटा यहाँ से उठाओ, लेकिन क्या मैं किसी ऑपरेशन को ये वेरीफाई करवा सकता हूँ कि मुझे जो जो परफॉर्म करवाना है वो भी मेरा Keyword Driven हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आप देखोगे फायरफॉक्स लिखा है, तो ये बता रहा है कि कौन सा ब्राउजर ओपन कर रहा है, ना कि ये टेस्ट डेटा प्रोवाइड कर रहा है। तो जो मेरा एक्शन है वो इसके ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो अब क्या करेंगे हम, इस चीज को, डेटा को हम एज it is रहने देते हैं अभी के लिए, या फिर इसको आप ये भी कर सकते हैं कि अगर आप हटा दें, चलो मैं आपके लिए अभी हटा देता हूँ ताकि क्लियर समझ में आएगा कि Keyword Driven कैसे चल रहा है। और फायरफॉक्स लिखते हैं हम यहाँ पे, तो यहाँ पर एक लिस्ट है, let's say ये लिस्ट है, इसमें ये पूरा डेटा है।
तो ये ये डेटा है, आपने इसको कहा कि जो जो एक्सएलएस में पड़ा है उसे पिक कर लो। ये ऑपरेशंस भी अभी कमेंट कर देते हैं। तो let's say मैंने यहाँ फायरफॉक्स लिखा हुआ है, तो मैं यहाँ पर कह रहा हूँ इसको कि मेरा अगर जो डेटा है वो इक्वल्स है फायरफॉक्स के, एल्स if ये इक्वल है क्रोम के, तो यहाँ पर मैंने क्रोम लिख दिया, और अगर ये इक्वल है कि किसी और चीज के, मान लो कुछ है, तो यहाँ मैंने प्रिंट करवा रहा हूँ कि इनवैलिड वैल्यू। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, ये जो मैंने driver web driver object initialize करना है वो मैं इस वाले के अंदर करूँगा, इस वाले क्लॉज के अंदर करूँगा यहाँ पर। ऐसे ही फायरफॉक्स के लिए एक और बात आप यहाँ देखेंगे कि आप चाहे तो फायरफॉक्स के लिए भी इनिशियलाइज कर सकते हैं। जो गेको ड्राइवर है वो यूज होता है फायरफॉक्स के लिए, मेरे पास ये यहाँ पड़ा है, तो यहाँ पर आप गेको ड्राइवर पास कर सकते हैं। अगर आपके कहीं पर भी इश्यू आ रहा है फायरफॉक्स चलने में, कनेक्टिविटी नहीं हो रही है, तो ये भी आप पास कर सकते हैं। तो मैंने इसे कहा कि मेरे जो Keyword है, जो मैं एक्सएलएस में Keyword दे रहा हूँ उसके बेसिस पे मेरा ये ऑपरेशन परफॉर्म करना है। तो अब यहाँ पर जो जो हमने काम कर दिया, हम इसे एक बार एग्जीक्यूट करेंगे। सो, <clears throat> यहाँ पर एक फायरफॉक्स खुल गया। ऐसे अगर यहाँ पर आप क्रोम कर रहे हैं, ये आपका Keyword क्रोम है फायरफॉक्स की जगह, तो आप इसको एग्जीक्यूट करें। सॉरी, एक्सएलएस सेव नहीं हुई, टेस्ट केस से बाहर आ गए।
तो यह क्रोम एग्जीक्यूट करेगा, ये हमारा क्रोम खुल गया। अब इसके अलावा हमने एक इंटरफेस बनाया, let's say ये मेरा इंटरफेस है, तो मैं यहाँ एक एलिमेंट डालता हूँ पब्लिक स्टेटेड बाय बाय डॉट जो भी आपको करना है, ID, email, whatever you want to do. Let's say मेरी ईमेल आईडी, तो यहाँ पर मुझे वो बाय क्लास इंपोर्ट करवानी है और उसके बाद मैं इसका एक नाम दे देता हूँ, let's say test email, और इसे इंपोर्ट करा दिया हमने। अब इसको मैं अगर चाहूँ तो मान लो कि एक UI ऑपरेशंस है, इसमें एक मेथड है परफॉर्म ऑपरेशन, ये वॉइड है। अब यहाँ पर मैं उस ऑपरेशन को कॉल कर सकता हूँ, जैसे मैंने ये जो ऑपरेशन परफॉर्म करा रखे थे वो यहाँ पर, यहाँ पर मैं पास कर दूंगा और इसके अंदर मैं एक ड्राइवर ऑब्जेक्ट से कॉल करूंगा और अपनी जो लिस्ट है वो भी पास करूंगा, जो मेरा डेटा की लिस्ट है। बाय भी इंपोर्ट करना है। तो ये डेटा की लिस्ट और ड्राइवर ऑब्जेक्ट जब मैं कॉल करूंगा तो मैं उस मेथड को परफॉर्म UI ऑपरेशंस क्लास है और स्टैटिक है तो हम क्लास के नाम से कॉल कर सकते हैं। तो मैंने ये पास कर दी वैल्यूज, लेकिन यहाँ पर जो मेरा बाय है वो मेरे पास पहले ही है, let's say email. तो ईमेल में इसको इम्प्लीमेंट्स एलिमेंट्स ऐसे उठा सकता हूँ और मेरा यहाँ पर जो सॉरी, अ, नेम है ये है टेस्ट ईमेल। ऐसे ही मैं टेस्ट पासवर्ड भी उठा सकता हूँ।
तो यहाँ टेस्ट पासवर्ड आ गया। और अगर मुझे यूआरएल है वो मैं यूआरएल मोस्टली प्रॉपर्टी फाइल से उठाता हूँ, तो यहाँ पर हम जो प्रॉपर्टी फाइल है वो दे सकते हैं। तो यहाँ पर हम सिर्फ Keyword की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम डेटा खुद देंगे। तो यहाँ पर ये या तो आप प्रॉपर्टी फाइल से या आप खुद भी दे सकते हैं, facebook.com। और अब आप देखेंगे कि हमें बाई क्लास की जरूरत नहीं है क्योंकि हम इंटरफेस से उठा रहे हैं डेटा। तो ये हो गया हमारा Keyword Driven, और साथ साथ आप इंटरफेस बना के एक एलिमेंट्स पास कर रहे हैं। यहाँ पर भी अब हमें बाई क्लास की जरूरत नहीं है, इसको भी हटाएंगे। तो अब आप एक्शन परफॉर्म कराएंगे तो वो ना सिर्फ ब्राउजर खोलेगा जो आपने डिफाइन किया है। तो आपका Keyword क्या था, क्रोम। सिर्फ क्रोम Keyword से आपका पूरा ब्राउजर खुल रहा है। आपके Keyword के बाद जो भी आप ऑपरेशन परफॉर्म करवा रहे हैं वो बाकी सब कुछ कोड में हैंडल्ड है। तो अब आपका facebook.com पे गया और ब्राउजर आपका क्रोम ही है। और आगे जो ऑपरेशन परफॉर्म कराना है वो हमारा डेटा पास करना है। तो यहाँ पर हमने डेटा अभी खुद से दे रखा था, लेकिन अगर आप यहाँ पर डेटा खुद से पास करेंगे, जैसे H T T P W W W dot Facebook dot com, test user at the rate Gmail dot com, password one two three और क्रोम। तो अब इसके बाद आपने डेटा खुद से पास किया है, तो यहाँ पर मैं कह रहा हूँ कि मेरे जो डेटा पास हो रहा है वो मैं इसके अंदर पास करके यहाँ पर मैं क्या करूँगा, गेट करूँगा data, data dot get one, two, ज़ीरो। तो यहाँ मैंने डेटा पास किया। तो अब आप देखिए मैंने डेटा Driven और Keyword Driven दोनों को कंबाइन कर दिया है। तो यहाँ पर अब आप क्या कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर डिफरेंट डेटा दे दिया, आप आगे भी डेटा दे सकते हैं। जैसे यहाँ पर आपने एक और डेटा दे दिया या कुछ और डेटा दे दिया आगे, पर आपका Keyword सेम है। Keyword आपका क्रोम है तो क्रोम ब्राउजर ही ओपन होगा। तो आपने जो Keyword दिया वो सेम रहेगा और आपका डेटा चेंज होता रहेगा। तो हम इसको एग्जीक्यूट करते हैं। तो अब आपका डेटा एक सोर्स से आ रहा है, एक डेटा सोर्स से आ रहा है। सॉरी, एक्सएलएस ढंग से सेव नहीं हुई, तो ये एक्सेप्शन दे रहा है अभी इंडेक्स की, क्योंकि एरे में एक्सेप्शन आ रही है। इसे क्लोज कर देते हैं। तो अब एक्सएलएस क्लोज करने के बाद हमने क्या किया, एक्सएलएस क्लोज हो गई और सेव कर दी। तो हम एग्जीक्यूट करते हैं दोबारा इसे। पहले वो लिस्ट में इंडेक्स आउट ऑफ बाउंड आ रही थी क्योंकि डेटा नहीं मिल रहा था उसे एक्सएलएस सेव ना होने की वजह से। तो अब आपका क्रोम खुला है क्योंकि Keyword आपका क्रोम है, और उसके बाद जो भी आपने ऑपरेशन परफॉर्म करना चाहा वो यहाँ पर हो रहा है। तो ऐसे आप बड़े-बड़े Keyword Driven फ्रेमवर्क्स बना सकते हैं कि आप एक Keyword दे सकते हैं, फॉर एग्जांपल सेट वेरिएबल, जिस Keyword के बेसिस पे आपका एक कोड कॉल होगा जो आपका कोड को क्या करेगा, वो आपका एक वेरिएबल असाइन करेगा। या फिर आप ब्राउजर खोल रहे हैं जैसे हम यहाँ पे, या आप यूआरएल से डिफाइन कर सकते हैं कि एनवायरनमेंट कौन सा है, तो सब कुछ प्रॉपर्टी फाइल से एनवायरनमेंट बेसिस पे उठेगा। तो ऐसे आप Keyword Driven कर सकते हैं। डेटा Driven हमने पहले डिस्कस किया था। तो आपने उसके बाद देखा कि हमने उसके बाद जो वैल्यूज थी वो डेटा से उठाई, I mean data source से उठाई। तो एक्सएलएस खोलते हैं यहाँ पे, तो आपके इस डेटा सोर्स से एक डेटा आ रहा है और यहाँ से Keyword भी आ रहा है। तो आप इसको थोड़ा और ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। जैसे आपका let's say आपका अगर यहाँ पर ब्राउजर है और आप यहाँ क्रोम दे रहे हैं, तो आप चेक कर सकते हैं जो भी ब्राउजर का वैल्यू है, और उसके बाद यूआरएल, यूआरएल यूजर पासवर्ड, सर पासवर्ड, तो ये क्रोम हटाएंगे, इसको यूजर पासवर्ड नीचे रखेंगे। यूआरएल मेरा क्या है, facebook.com। तो ये सब कुछ आपने दे दिया। तो अब ये आपका Keyword है और आपका ये टेस्ट डेटा चेंज होता रहता है। Let's say ये आपका टेस्ट डेटा वन है, उसके बाद ये टेस्ट डेटा टू आपका यूआरएल कुछ और है, let's say H T T P W W dot Gmail dot com, और आपका यूजर नेम पासवर्ड सेम है। ऐसे ही आपका जीमेल के लिए यूजर नेम पासवर्ड डिफरेंट है। टेस्ट की जगह आप कुछ और यूज कर रहे हैं, टेस्ट यूजर वन यूज कर रहे हैं। तो ऐसे आप पूरा डेटा चेंज कर करके उठा सकते हैं, पर आपका Keyword हमेशा यही रहेगा। तो आप इसको पिक करके हमेशा क्रोम पे यूज कर सकते हैं। लेकिन अगली बार जब आपका Keyword चेंज हो रहा है, let's say आपका Keyword हो गया फायरफॉक्स, यहाँ पर, यहाँ पर फिर हो गया क्रोम, तो इस Keyword के बेसिस पे आपका एक्शन परफॉर्म हो रहा है और आपका नीचे वो डेटा एज it is रह रहा है। तो हम यहाँ पर Keyword Driven और डेटा Driven frameowork को मिला रहे हैं, तो इसे हम Hybrid Approach कह रहे हैं। तो यहाँ ये Hybrid Approach ऐसे यूज करते हैं, इसे सेव कर देते हैं अभी के लिए। तो आपने और भी देखा था कि हमने लाइक एक लाइब्रेरी Approach यूज करी थी जहां पर हम लाइब्रेरीज बनाएंगे। तो हमने यहाँ UI ऑपरेशन की लाइब्रेरी बनाई है। फॉर एग्जांपल ये थोड़ा इसको और ऑप्टिमाइज करेंगे। यहाँ पर जैसे हमने ये परफॉर्म किया और डेटा लिया, तो ये जो एलिमेंट है, ये एलिमेंट की लिस्ट हम ऊपर से एक एलिमेंट से उठा रहे हैं। उसकी बजाय हम इसको यहां से हटा के यहां डाल देंगे और एलिमेंट्स यहां पर पास करेंगे। Let's say email, test email और टेस्ट पासवर्ड यहां मैंने पास कर दिए। और उसके बाद मैं यहां पर जो है UI ऑपरेशंस में ही Web एलिमेंट ले रहा हूं, जो भी मान लो मेरा Web एलिमेंट है टेस्ट। तो यहां पर मैं अभी मान लो कि टेस्ट ले लेता हूं और एक Web एलिमेंट इंपोर्ट कर देते साथ साथ, और यहां पर हो गया टेस्ट पासवर्ड और टेस्ट ईमेल।
सॉरी यहाँ बाय आया, बाय में हमने इंपोर्ट कर दिया इसे। तो हमने क्या किया कि हमने इसको थोड़ा और जेनरिक बनाने के लिए हमने क्या किया, हमने इसको कहा कि आप जब एलिमेंट पास करेंगे तो यहाँ पर पास करें और उसके बाद जो डेटा है वो मेरा लिस्ट से आ रहा है। तो हमेशा ये एक जेनरिक लाइब्रेरी बन गई जो आपका डेटा पास करेगी और आपके एलिमेंट्स पे डेटा सेंड हो जाएगा यूआरएल पे नेविगेट होने के बाद। तो हमने यहाँ पर देखा कि पहले हमने की Keyword Driven, फिर डेटा Driven और फिर लाइब्रेरी Approach को यूज किया। तो ऐसे करके आप पूरा हाइब्रिड frameowork बना सकते हैं। लीनियर स्क्रिप्टिंग तो आप मोस्टली जगह कर ही रहे हैं और मॉड्यूलर आज के टाइम में फ्रेमवर्क्स में बहुत कम यूज होती है। तो आप चाहे तो टेस्ट स्क्रिप्ट्स को भी मॉड्यूल्स में डिवाइड कर सकते हैं अगर आपकी टेस्ट स्क्रिप्ट्स बहुत बड़ी है। बट अगर आप लाइब्रेरी बनाएंगे तो टेस्ट स्क्रिप्ट्स बड़ी होना बहुत मुश्किल है। तो ऐसे करके आप एक Hybrid Approach यूज कर सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, thank you.